शिवराज सरकार के पूर्व मंत्री और बीजेपी के कद्दावर नेता रहे रामकृष्ण कुसमरिया के कांग्रेस में शामिल होने के बाद से पीडब्ल्यूडी मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने जो बयान दिए हैं, आप भी सुनिए। उन्होंने कहा है कि ये उन सब लोगों के लिए सबक है जिन्होंने सीनियर नेताओं को नेपथ्य में डाल दिया है। देखिए ये खास रिपोर्ट। भाजपा के पूर्व सांसद शिवराज सरकार में पूर्व मंत्री रहे रामकृष्ण कुसमारिया ने भाजपा का दामन छोड़ कांग्रेस का हाथ थाम लिया है। राहुल गांधी ने उन्हें कांग्रेस के सदस्यता दिलाई और इसका गवाह बना भोपाल का जम्बूरी मैदान। कुसमारिया के कांग्रेस में जाते ही प्रदेश का सियासी पारा बढ़ गया और पीडब्ल्यूडी मंत्री सज्जन सिंह वर्मा भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि कुसमारिया जैसे बेबाक टिप्पणी करने वाले नेताओं ने मोदी, शाह और शिवराज को संदेश दिया है कि यदि उन जैसे नेताओं की उपेक्षा की जाएगी तो परिणाम मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान जैसे ही आएंगे।
एक संदेश है उन लोगों के लिए कि जो खून पसीने से सींच के पार्टी को खड़ा करते हैं, यदि उन्हें हटाओगे तो मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ जैसे परिणाम आएंगे राजनीति।
साथ ही आरोप लगाया कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने जिस तरह वरिष्ठ नेताओं को घर बैठा दिया है, ठीक वही काम Shivraj Singh Chouhan ने कुसमारिया, सरताज सिंह और गौर के साथ किया है।
मैं कुसमरिया जी को धन्यवाद देता हूं कि देर से आए लेकिन सही समय पे आ गए। और कुसमरिया जी जैसे लोग जो बेबाक टिप्पणी करते हैं, उन्होंने अपनी भाजपा को कटघरे में खड़ा करते हुए कि बुजुर्ग नेताओं को जेल में डाल दिया है। शिवराज जी के लिए कहा, पर उन्होंने पूरी भारतीय जनता पार्टी के लिए कहा, नरेंद्र मोदी और अमित शाह जैसे लोगों के लिए कहा कि जिन्होंने आडवाणी जैसे बड़े नेता, मुरली मनोहर जोशी, यशवंत सिन्हा, राम जेठमलानी ऐसे कद्दावर नेताओं को जिन्होंने बीजेपी को अपने खून पसीने से सींचा, उन्हें गुफा में कैद कर दिया। वही काम शिवराज चौहान ने यहाँ पे किया। बाबूलाल गौर, सरताज सिंह, रामकृष्ण कुसमारिया जैसे लोगों को नेपथ्य में डाल दिया।
कुल मिलाकर कांग्रेस में जाने के बाद कुसमारिया अब लोकसभा चुनाव में भाजपा का खेल बिगाड़ेंगे। Bureau report, MP news, Bhopal.